Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग 14 अप्रैल 2023 यानी कि आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को पढ़ने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके किसी भी कंपिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, केरल ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर परियोजना को किसके द्वारा लागू किया जाएगा? तो उत्तर है इसका केरल राज्य इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड और कैबिनेट के द्वारा। ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर परियोजना के विषय में पढ़ते हैं। केरल के इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड और कैबिनेट ने एर्नाकुलम टाउन से इडुक्की तक लगभग 2.5 किलोमीटर का ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर बनाने की अनुमति दी। यह प्रोजेक्ट 2022 का था, लेकिन अब मंजूरी दी गई है। यह प्रोजेक्ट जर्मनी के सहयोग से पूरा किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चुनाव आयोग द्वारा किस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया? तो उत्तर है आम आदमी पार्टी, आपकी पार्टी। ठीक है, अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, पढ़ लेते हैं। Election symbol allocation and reservation act 1968 के अनुसार किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी घोषित करने की शर्तों को शामिल किया गया है। किसी भी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा तीन आधारों पर दिया जा सकता है। किसी भी चार राज्यों में लोकसभा या विधानसभा में किसी पार्टी को कुल डाले गए मतों की संख्या का छः प्रतिशत मत यदि मिलता है तो उस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। यदि कोई पार्टी दो प्रतिशत लोकसभा सीट को जीत लेती है तो राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। यदि कोई राज्य स्तर की पार्टी है और वह पार्टी चार राज्यों में सीटें जीत लेती है तो भी उस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। आम आदमी पार्टी आपको इसी के अंतर्गत राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा चुनाव आयोग द्वारा दिया गया। इसी के साथ ही वर्तमान में छह पार्टियों बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी, सीपीपी, मार, एनएनपी और आपको राष्ट्रीय पार्टी होने का गौरव प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले में कौशाम्बी महोत्सव का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो उत्तर है इसका गृह मंत्री अमित शाह द्वारा। उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा एक खेल समारोह कौशाम्बी महोत्सव 2023 का उद्घाटन किया गया। इस महोत्सव के उद्घाटन के दौरान गृह मंत्री जी के द्वारा दुर्गा भाभी को श्रद्धांजलि भी दी गई। दुर्गा भाभी स्वतंत्रता सेनानी भगवती चरण बोहरा की पत्नी थीं, जिनका जन्म कौशाम्बी में 1907 में हुआ था। इसके दौरान ही कौशाम्बी के क्रांति ब्रिज का नाम बदलकर दुर्गा भाभी ब्रिज कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा सोलहवें वित्त आयोग की स्थापना की जाएगी? तो उत्तर हो जाएगा वित्त मंत्रालय। वित्त मंत्रालय के द्वारा सोलहवें वित्त आयोग की स्थापना की जाएगी। वित्त आयोग में एक अध्यक्ष एवं चार अन्य सदस्य सहित कुल पाँच सदस्यों की संख्या होती है। उन्नीस सौ इक्यावन में पहला वित्त आयोग बनाया गया था, जिसके अध्यक्ष के सी नियोगी थे। वित्त आयोग का वर्णन भारतीय अनुच्छेद दो सौ अस्सी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लोकसभा में वन संशोधन विधेयक संरक्षण 2023 बिल किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो लोकसभा में हाल ही में वन संशोधन विधेयक संरक्षण 2023 पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव द्वारा पेश किया गया, प्रस्तुत किया गया। आज़ादी के बाद सर्वप्रथम वन संरक्षण अधिनियम 1980 में लाया गया था। अभी हाल ही में भारत के पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव जी के द्वारा वन संशोधन विधेयक 2023 को प्रस्तुत किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में संजीवनी परियोजना को शुरू किया गया? उत्तर है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में संजीवनी परियोजना को शुरू किया गया है। दूध उत्पादन करने वाले पशुपालकों एवं संस्थाओं को प्रोत्साहित करने के लिए हिमाचल प्रदेश ने संजीवनी परियोजना को शुरू किया है। इस परियोजना के द्वारा मोबाइल वेटरनरी क्लिनिक भी शुरू किया गया, जो पशुओं के स्वास्थ्य संबंधित कार्य करेगा। अभी इस परियोजना को 12 जिलों में शुरू किया गया है। आने वाले समय में इस परियोजना को अन्य जिलों में भी लागू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू जी के द्वारा भारतीय संविधान को किस स्थानीय भाषा में पहला संस्करण जारी किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डोगरी संस्करण। भारतीय संविधान का डोगरी भाषा में पहला संस्करण। इसके विषय में पढ़ते हैं। भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को 16 अनुच्छेद एवं 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान के संपूर्ण अनुच्छेदों को भारत में लागू कर दिया गया। यह संविधान हिंदी और अंग्रेजी भाषा में था। स्थानीय भाषा को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू जी द्वारा जम्मू कश्मीर की स्थानीय भाषा डोगरी में भारतीय संविधान का पहला संस्करण जारी किया गया। सन 2003 में बानवा संविधान संशोधन के द्वारा डोगरी भाषा को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खेल प्राधिकरण ने खेलो इंडिया खेल प्रमाण पत्रों को किस मोबाइल एप्लीकेशन में रखने की इजाज़त दी है? तो इसका राइट आंसर है डीजी लॉकर में। भारतीय खेल प्राधिकरण ने खेलो इंडिया खेल प्रमाण पत्रों को मोबाइल एप्लीकेशन के डीजी लॉकर में रखने की इजाज़त दी है। डिजिटल इंडिया के अंतर्गत 2015 में डीजी लॉकर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी द्वारा लॉन्च किया गया था। इस एप्लीकेशन में हम अपने डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके रख सकते हैं। अभी हाल ही में भारतीय खेल प्राधिकरण ने खेलो इंडिया खेल प्रमाण पत्र को डिजी लॉकर के मोबाइल एप्लीकेशन में रखने की रखने की इजाज़त दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट कीजिए। इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारी वीडियोस मिलती रहें। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक इससे पहले की करंट अफेयर्स की वीडियोस को नहीं देखी हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट दिया हुआ है, उसमें जा कर के सारी वीडियोस को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।